हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे मीडियम साइज फिंगर्स हैं और काफ़ी थिक फिंगर्स भी यहाँ पर इनकी नज़र आ रही हैं। फिंगर्स का थिक होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी एनर्जेटिक रहेगा। यहाँ से आप फिंगर्स की थिकनेस को चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना ऐसे व्यक्ति के भीतर रहने वाला है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी शनि फिंगर काफ़ी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का रहने वाला है। ऐसे व्यक्ति हार्ड वर्किंग होने के साथ साथ काफ़ी डिसिप्लिन्ड भी होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम देखें हल्का सा झुकाव इनकी फिंगर्स का आपको अंदर की तरफ होता हुआ नजर आएगा। फिंगर्स का शनि फिंगर की तरफ झुकना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रह सकती है, थोड़ी आइसोलेशन की फीलिंग रह सकती है। और अगर हम इनकी पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो इनकी सूर्या फिंगर की जो लंबाई है इनकी इंडेक्स फिंगर से हल्की सी ज्यादा नजर आ रही है। सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना क्लियरली दर्शाता है कि नेटिव काफी क्रिएटिव नेचर का रहने वाला है, काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को एक काफी अच्छा सोशल सर्कल भी देता है। ऐसे व्यक्ति अपनी अच्छी पहचान बना पाने में सोसाइटी में कामयाब रहते हैं। और अगर हम इंडेक्स फिंगर की बात करें तो यहाँ पर इंडेक्स फिंगर भी काफ़ी स्ट्रांग नज़र आ रही है, भले ही सूर्य फिंगर से थोड़ी सी शॉर्ट है लेकिन अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज़ को ऐसे फिंगर इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं जिनकी यह फिंगर थिक हो और बिल्कुल स्ट्रेट हो। मरकरी फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर लंबाई में इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलन से थोड़ा नीचे रहती हुई और कुछ हल्का गैप यहाँ पर इन दोनों फिंगर्स के बीच में बनता हुआ। इस फिंगर का शॉर्ट होना, लो सेट होना नेटिव की हल्की सी शाई नेचर की तरफ इशारा करता है, लेकिन इन फिंगर में इस तरह का गैप होना यहाँ पर दर्शाता है कि नेटिव इंडिपेंडेंट होगा, अपनी मन मर्जी का मालिक होगा और जो काम करने की ठान लेगा उसको कर कर ही दम लेगा। कुछ इस तरह का स्वभाव सूर्य फिंगर और बुध फिंगर के बीच में बनने वाला गैप व्यक्ति को देता है। फिंगर की लेंथ की हम यहाँ पर बात करें तो लंबाई में कोई भी कमी नहीं है, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहने वाले हैं। काफी अच्छी कैलकुलेशंस और बिजनेस सेक्यूमेन ऐसे व्यक्ति का रहता है जिनकी यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और अच्छी लंबाई में नजर आए। सभी फिंगर्स के ऊपर कुछ हल्की छोटी-छोटी खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं भी आप देख पाएंगे। ऐसी रेखाएं अगर सभी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हों तो नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं और काफी अच्छा स्वभाव इनका देखा जा सकता है। बात करते हैं फिंगर्स के बाद इनके माउंट्स की, तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें इनका सूर्य पर्वत यानी कि सूर्य फिंगर काफी हाई सेट है। सूर्य, शनि और गुरु फिंगर्स अच्छी पोजीशन में नजर आ रही हैं। मरकरी फिंगर यहाँ से हल्की सी लो सेट हो रही, जिस वजह से हमें इनकी मरकरी फिंगर टॉप फैलेंज तक पहुंचती हुई नजर नहीं आ रही। और यही जो लो सेट होना है इस फिंगर का नेटिव को थोड़ी शाई नेचर देता है। पर्टिकुलर माउंट्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका गुरु पर्वत का एरिया हमें काफी अच्छा नजर आ रहा है। बृहस्पति माउंट अगर उभरा हुआ हो तो यह नेटिव को काफी लाभ देता है, ऐसे व्यक्ति की नॉलेज को, विजडम को काफी बढ़ा देता है। ऐसे व्यक्ति की विजडम बहुत अच्छी होती है, समझदार होते हैं ऐसे लोग काफी ज्यादा। और इस माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव को स्पिरिचुअल माइंडेड भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं, दूसरों की मदद करने वाली सोशल वर्कर टाइप की नेचर भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। जैसे आप देखेंगे इनके हाथ में यही एक रेखा है जो माइंड लाइन की तरह और फेट माइंड लाइन और हार्ट लाइन की तरह काम करेगी, लेकिन माइंड लाइन तो यहाँ से आपको हल्की सी नीचे की तरफ निकलती हुई भी नजर आएगी। इन्हीं में से एक ब्रांच निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है। यह जो ब्रांच आप देखोगे ऊपर की तरफ चलती हुई, इस तरह की ब्रांच का होना बहुत ही अच्छा माना जाता है गुरु पर्वत के ऊपर। ऐसी ब्रांच अगर हाथ में मौजूद हो तो नेटिव जीवन में बहुत तरक्की कर पाता है, निरंतर तरक्की ऐसे व्यक्ति के जीवन में रहती है। ऐसी जितनी ज्यादा छोटी-छोटी रेखाएं ऊपर की तरफ जीवन रेखा से और माइंड लाइन से ऊपर की तरफ बढ़े, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे ऐसी काफी रेखाएं इनके हाथ में हमें नजर आ रही हैं। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव की प्रोग्रेस को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे इनके गुरु पर्वत के ऊपर आपको कुछ इस तरह की आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। ऐसी आड़ी रेखाएं यहाँ पर होना नेटिव की सिंपैथेटिक नेचर को भी दर्शाती हैं। ऐसे व्यक्ति काफी सिंपैथेटिक स्वभाव के होते हैं। अगर हम देखें इनके शनि पर्वत को, तो यह जो एरिया है आप देख सकते हैं अंदर की तरफ दब रहा है। शनि माउंट का दबना ज्यादा बेहतर नहीं माना जाता। इस माउंट के दबने की वजह से नेटिव को जीवन में संघर्ष अधिक करना पड़ता है। हाथ में लंबी शनि रेखा अगर मौजूद हो तो वह व्यक्ति को बहुत सारे कंफर्ट देती है। आप यहां पर देख सकते हैं अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी रेखा, जैसे यहां से कोई रेखा शुरू हो, बिना रुके यह रेखा इस तरह से यहां तक पहुंचे, जैसे मैंने अभी ड्रॉ की है, इस तरह की शेप में कोई रेखा हाथ में हो तो यह व्यक्ति को बहुत ही कंफर्टेबल लाइफ देती है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर यही रेखा ऐसे टूटी हुई शेप में आपको पहुंचती नजर आए तो उससे काफी अधिक दिक्कतें लाइफ में आती हैं। यहां पर आप देखेंगे इनके हाथ में भाग्य रेखा यहां से शुरू हो रही है और यह रेखा आपको यहां तक, उसके बाद थोड़ी ब्रेक्स के साथ ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आएगी, कुछ इस तरह की शेप। उसके साथ साथ यह जो ब्रांच है यह भी भाग्य रेखा का ही काम करेगी। तो डबल फेट लाइन हाथ में है, जिसकी वजह से अच्छी इनकम इनकी लाइफ में रहेगी, अच्छा धन कमा पाने में कामयाब होंगे। लेकिन बीच में जैसे यहाँ पर कुछ हमें हल्की ओवरलैपिंग्स नजर आ रही हैं और यह रेखा भी एक गैप के साथ ऊपर बढ़ रही है, बीच में यहाँ पर इस एरिया में एक गैप नजर आ रहा है। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को समय समय पर अप्स एंड डाउन्स देता है और इस माउंट का दबना भी जीवन में इनिशियल लेवल पर थोड़ा संघर्ष बढ़ा देता है। अगर हम सूर्य की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य का जो एरिया है हल्का सा अंदर की तरफ दबता हुआ, लेकिन सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद है। बहुत ज्यादा लंबाई में तो नहीं, लेकिन हार्ट लाइन के ऊपर सूर्य रेखा का होना दर्शाता है कि लेटर एज में पहुंचकर नेटिव काफी अच्छी पहचान बना पाने में जीवन में कामयाब रहता है, काफी अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में बन पाती है। अगर यही रेखा लंबी हो, जैसे यहां तक ऐसे लंबी रेखा नीचे से शुरू हो, यहां से शुरू हो जाए, तो ऐसा व्यक्ति थर्टीज की एज से ही फेमस होने लगता है। लेकिन यहां पर यह रेखा हमें इनकी हार्ट लाइन के ऊपर ही नजर आ रही है, यहीं से यह रेखा शुरू हो रही है, जिसकी वजह से लेटर एज में ही इस रेखा का लाभ इनको मिल पाएगा। अगर हम इनके मरकरी की बात करें तो हल्का सा लो सेट माउंट, लेकिन उसके बावजूद यह एरिया आपको काफी उभरा हुआ और उठा हुआ नजर आएगा। यहाँ पर एक खड़ी रेखा मौजूद है जो इनके बिजनेस एक्यूमेन को काफी एनहेंस करती है। इस तरह की रेखा का होना नेटिव को एक अच्छा बिजनेस पर्सन बना सकती है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस के माध्यम से अच्छा धन कमा पाने में कामयाब हो जाते हैं और इस माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव को काफी अच्छी कैलकुलेशंस करने की काबिलियत देता है। ऐसे व्यक्ति जो ऐसे व्यक्ति के जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो भी काफी अच्छे हो जाते हैं जब यह माउंट उभरा हो और यहाँ पर खड़ी रेखा मौजूद हो। अपने कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ही ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी इनकम को जनरेट कर पाते हैं। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आपको बताना चाहूंगा इनके हाथ में सिमियन लाइन जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है। नॉर्मली क्या होता है कि दो रेखाएं होती हैं हमारे हाथ में, जैसे एक यह रेखा जो इस तरह चलती है और दूसरी रेखा इस तरह से नीचे की तरफ चलती है। यह वाली जो रेखा है इसको हम कहते हैं हार्ट की लाइन और यह वाली जो रेखा इसको हम कहते हैं माइंड की लाइन। जब ये दोनों रेखाएँ जुड़ जाएँ और एक ही रेखा बन जाए तो उसको Simian लाइन कहा जाता है। तो इनके केस में क्या हो रहा है, यह एक Simian लाइन भी मौजूद है, उसके बाद यही रेखा ऊपर की तरफ चलकर हार्ट लाइन को एक अलग एक्सटेंशन दे रही है और यही रेखा आगे नीचे की तरफ बढ़कर एक माइंड लाइन को अलग से एक्सटेंशन देती हुई इस तरह की एक फॉर्मेशन बनाती हुई, जिस वजह से नेटिव के भीतर Simian लाइन वाले पर्सन की तरह और डिफरेंट सिंगल सिंगल लाइन वाले पर्सन की तरह की नेचर भी रहेगी। जिन लोगों के हाथ में सिर्फ Simian लाइन होती है और ये रेखाएँ नहीं होती, ऐसे व्यक्ति वर्कहोलिक होते हैं और बहुत ही सन की टाइप की पर्सनैलिटी उनको हम कह सकते हैं। लेकिन जिनके हाथ में ऐसी रेखाएँ साथ में मौजूद हों उन लोगों का स्वभाव बिल्कुल डिफरेंट होता है। एक Simian लाइन का होना नेटिव को वर्कहोलिक बना देता है। ऐसे व्यक्ति जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं और एक ही चीज के ऊपर, एक ही काम के ऊपर लगे रहते हैं। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि इनके हाथ में हार्ट लाइन अलग से एक अपनी एक्सटेंशन ऊपर की तरफ भेज रही है, यहाँ से एक रेखा निकलकर इस तरह से ऊपर की तरफ चल रही है, जिस वजह से इनके भीतर इमोशंस भी रहेंगे और इन्हीं इमोशंस की वजह से एक अच्छी फैमिली लाइफ को व्यक्ति एंजॉय कर पाता है। अगर ये रेखा ऐसे ही कर्व्ड लाइन ना हो तो उसकी वजह से दिक्कतें हो सकती हैं। और माइंड लाइन की बात करें तो इसी तरह से माइंड लाइन यहाँ से नीचे की तरफ थोड़ा झुकाव लेती हुई इस तरह की माइंड लाइन नेटिव को ओवर थिंकिंग देती है। जब भी यह रेखा चंद्र पर्वत की तरफ बढ़ती है तो नेटिव की आ, सोचने की क्षमता काफी अधिक हो जाती है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा समय सोच विचार करते रहते हैं, ज़्यादा सोचने की वजह से थोड़ी एंग्जाइटी होने की संभावनाएं भी बढ़ती हैं। लेकिन अच्छी बात क्या है कि लंबी माइंड लाइन इनके हाथ में मौजूद है। इस तरह की माइंड लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मेमोरी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। एक अच्छी मेमोरी और अच्छी अच्छा माइंड, शार्प माइंड इनका यहाँ पर देखा जा सकता है। अगर हम जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनके हाथ में जो जीवन रेखा है बहुत ही अच्छी लंबाई में है। जीवन रेखा के लास्ट में हल्की रेखाओं से एक फिश का सिंबल भी बनता हुआ नजर आ रहा है। यह चिन्ह आप देखेंगे यहाँ पर इस तरह से, यह जो एरिया रहता है ये केतु का एरिया होता है और यहाँ पर हल्का सा ब्रोकन लाइन से एक फिश का सिंबल आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह यहाँ पर बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएँ करने का मौका मिलेगा और इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं और साथ ही साथ विदेश यात्राएँ, इंश्योरेंस का धन, अचानक धन इस तरह के चिन्ह की वजह से जीवन में मिलते हैं। लेकिन अगर यह रेखाएँ कंप्लीट हो जाएँ तब इसका लाभ इनको ज्यादा मिल पाएगा। ऐसे यह बिना टूटे हुए एक कंप्लीट फिश बन जाए तब इसका लाभ यह ज्यादा ले पाएँगे, अदरवाइज यहाँ पर थोड़ी सी कमियाँ रह सकती हैं। अगर हम देखें इनकी लाइन ऑफ लाइफ को तो आप देखेंगे यहाँ पर एक लंबी लाइफ की लाइन जो 80 के आसपास की एज को इंडिकेट करती हुई एक लंबी एज ऐसे व्यक्ति की रहती है। जीवन का जो सफर है वो लंबा रहता है। और यहाँ पर आप देखेंगे कुछ छोटी छोटी ब्रांचेस ऊपर की तरफ बढ़ती हुई भी आपको नजर आएँगी, जिनकी वजह से काफी अच्छी तरक्की जीवन में रहेगी। अब यहाँ पर देख सकते हैं अंदर की तरफ यह जो रेखा मैंने ड्रॉ की है इसको हम मंगल की रेखा कहते हैं। मंगल रेखा हाथ में मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं। प्रॉपर्टी के साथ साथ एक अच्छी एनर्जी का level, energy and stamina native का मंगल रेखा की वजह से रहता है। शुक्र पर्वत की बात की जाए तो वीनस का एरिया काफी उठा हुआ है, जिस वजह से जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को एंजॉय करने के मौके मिलते हैं। ऐसे व्यक्ति के जीवन में हर तरह की लग्जरीज रहती हैं। लेकिन इस माउंट के ऊपर ऐसी रेखाएं, जो आड़ी रेखाएं आप देख पाएंगे, इनका होना अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को रिलेशनशिप्स में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। फैमिली की तरफ से कुछ वरीज, परेशानी दे सकती हैं। ऐसी रेखाएं होना शुक्र पर्वत के ऊपर अच्छा संकेत नहीं माना जाता। और अगर हम चंद्र पर्वत की बात करें तो चंद्र का एरिया यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है, लेकिन माइंड लाइन का थोड़ा सा नीचे की तरफ झुककर चंद्र पर्वत की तरफ आना ओवर इमेजिनेशन और थोड़ी एंग्जाइटी को बढ़ा सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।